नमस्कार विद्यार्थियों, आपका ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है। हम अध्ययन कर रहे हैं कक्षा ग्यारह और हमारा जो विषय है अनिवार्य हिंदी। अनिवार्य हिंदी की हमारी जो पाठ्य पुस्तक का आरोह भाग एक, उसके जो गद्य खंड है उसमें दूसरा अध्याय कृष्णा सोबती का पढ़ रहे हैं हम, और इनके द्वारा जो लिखा गया है मिया नसीरुद्दीन। तो चलिए सबसे पहले हम कृष्णा सोबती कौन हैं, उनका जो जीवन परिचय है, उनके द्वारा जो रचित रचनाएँ हैं उनका हम अध्ययन करते हैं पहले। तो कृष्णा सोबती, इनका जो जन्म है 18 फरवरी सन 1925 गुजरात, जो पश्चिमी पंजाब वर्तमान में पाकिस्तान में है, यानी कि पश्चिमी पंजाब वर्तमान में जो पाकिस्तान में है ना, तो वहाँ पे इनका जन्म हुआ था 18 फरवरी सन 1925 को। इनके द्वारा जो रचित रचनाएँ हैं वो हैं जिंदगीनामा, दिलो दानिश, ए लड़की, समय सरगम जो कि इनका उपन्यास है, डार से बिछुड़ी, मित्रों मरजानी, बादलों के घेरे सूरजमुखी अंधेरे के, जो कहानी संग्रह इनकी, हम हशमत, शब्दों के आलोक में शब्द चित्र है इनका संस्मरण है। और इनको जो प्रमुख सम्मान दिए गए हैं वो हैं साहित्य अकादमी सम्मान, हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान और साहित्य अकादमी की महत्तर सदस्यता सहित अनेक राष्ट्रीय पुरस्कार दिए गए हैं। और इनकी जो मृत्यु है 25 जनवरी सन 2019 को हुई। अब इनका हिंदी साहित्य में किस प्रकार का योगदान रहा है उसी पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं एक बार पहले अपनी। हिंदी कथा साहित्य में कृष्णा सोबती की विशिष्ट पहचान है। वे मानती हैं कि कम लिखना विशिष्ट लिखना है। अब ये कहती हैं कि कम लिखना, ऐसे नहीं कि बिल्कुल ही कम लिखना, बल्कि कम लिखना, स्पष्ट लिखना और वही लिखने की विशेषता है। यही कारण है कि उनके संयमित लेखन और साफ सुथरी रचनात्मकता ने अपना एक नित्य नया पाठक वर्ग बनाया है। उनके कई उपन्यासों, लंबी कहानी और संस्मरणों ने हिंदी के साहित्यिक संसार में अपनी दीर्घजीवी उपस्थिति सुनिश्चित की है। उन्होंने हिंदी साहित्य को कई ऐसे यादगार चरित्र दिए हैं जिन्हें अमर कहा जा सकता है, जैसे मित्रों, साहनी, हशमत आदि। भारत पाकिस्तान पर जिन लेखकों ने हिंदी में कालजयी रचनाएं लिखी उनमें कृष्णा सोबती का नाम अपनी नाम पहली कतार में रखा जाएगा। अब भारत पाक विभाजन जो था, पाक मतलब पाकिस्तान, विभाजन पर जिन लेखकों ने लिख रचनाएं लिखी हैं हिंदी में, तो उनमें कृष्णा सोबती का जो नाम है पहली कतार में रखा जाएगा। बल्कि यह कहना उचित होगा कि यशपाल के झूठा सच, राही, मासूम राजा के आधा गांव और भीष्म साहनी के तमस के साथ साथ कृष्णा सोबती का जिंदगी नामा इस प्रसंग में एक विशिष्ट उपलब्धि है।
संस्मरण के क्षेत्र में हम हशमत शीर्षक से उनकी कृति का विशिष्ट स्थान है, जिसमें अपने ही एक दूसरे व्यक्तित्व के रूप में उन्होंने हशमत नामक चरित्र का सृजन कर एक अद्भुत प्रयोग का उदाहरण प्रस्तुत किया है। कृष्णा जी के भाषिक प्रयोग में भी विविधता है। उन्होंने हिंदी की कथा भाषा को एक विलक्षण ताजगी दी है। संस्कृत निष्ठ तत्समता, उर्दू का बांकपन, पंजाबी की जिंदा दिली, ये सब एक साथ उनकी रचनाओं में मौजूद हैं। अब देखिए, इसमें संस्कृतनिष्ठ तत्समता भी है, संस्कृतनिष्ठ जो शब्द है उनका प्रयोग भी किया है, उर्दू का बांकपन भी है, पंजाबियों के समान जिंदा दिली भी है, ये सब इनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। अब जो हम पढ़ेंगे इसमें मियाँ नसीरुद्दीन, ये एक शब्द चित्र है। हम <coughs> हम हशमत नामक संग्रह से लिया गया है। इसमें खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचि और स्वभाव का शब्द चित्र खींचा गया है। अब नानबाई क्या है, यानी कि जिसको रसोईया वगैरह कहते हैं ना, तो उस समय ये नानबाई कहा जाता था इनको। मियाँ नसीरुद्दीन अपने मसीहाई अंदाज में रोटी पकाने की कला और उसमें अपने खानदानी महारत को बताते हैं। महारत मतलब कुशलता, योग्यता। वे ऐसे इंसान का प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपने पेशे को कला का दर्जा देते हैं और करके सीखने को असली हुनर मानते हैं। तो मियाँ नसीरुद्दीन जो अध्याय हम पढ़ रहे हैं इसमें, तो इसमें एक नान बाई बताया गया है इनको, यानी कि रसोई के टाइप में बताया गया है और रोटी बनाने को ये कला मानते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम, जो हमारा मूल अध्याय है मियाँ नसीरुद्दीन। तो आगे बढ़ते हैं हम कि मियाँ नसीरुद्दीन के बारे में। साहबों, उस दिन अपन मटिया महल की तरफ से न गुजर जाते तो राजनीति, साहित्य और कला के हजारों हजार मसीहों के धूम धड़ाके में नान भाइयों के मसीहा मियाँ नसीरुद्दीन को कैसे तो पहचानते और कैसे उठाते उठाते लुत्फ उनके मसीही अंदाज का। लुत्फ मतलब आनंद, ये उर्दू का शब्द है लुत्फ। तो उनके मसीही जो अंदाज़ है, मसीहा यानी कि हर प्रकार से हर किसी का ख्याल रखने वाला। हुआ यह है कि हम एक दोपहरी जामा मस्जिद के आड़े पड़े मटिया महल के गड़े गढ़िया मोहल्ले की ओर निकल गई। एक निहायत मामूली अंधेरी सी दुकान पर पटापट आटे का ढेर सनते देख ठिठके। सोचा सेवइयों की तैयारी होगी, पर पूछने पर मालूम हुआ खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन की दुकान पर खड़े हैं। मियाँ मशहूर हैं छप्पन किस्म की रोटियाँ बनाने के लिए। और देखिए नसीरुद्दीन जो है ना, मियाँ नसीरुद्दीन जो है वो अपनी दुकान पे और छप्पन प्रकार की जो रोटियाँ बनाने के लिए मशहूर हैं वो।
हमने जो अंदर झांका तो पाया मियाँ चारपाई पर बैठे बीड़ी का मज़ा ले रही हैं। अब जब इनको देखा तो ये बीड़ी का मज़ा ले रही हैं और मौसमों की मार जो है से पका चेहरा, आँखों में काइयाँ, भोलापन और पेशानी पर मज़े हुए कारीगर के तेवर। अब देखिए किस प्रकार से वो बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं कि चारपाई पर बैठे और मज़े से बीड़ी पी रहे हैं और मौसमों की मार से चेहरा पका हुआ, अर्थात एक प्रकार की जो कह सकते हैं अनुभव जो है उनके चेहरे से झलक रहा है और आँखों में काइयाँ, भोलापन है और पेशानी पर मज़े मंजे हुए कारीगर के तेवर। पेशानी मतलब जो उनके ललाट हैं उनके ऊपर जो ऐसे लगता है कि काफ़ी कारीगर हैं और हाथ में भी इस प्रकार से वो लग रहा है। हमें ग्राहक समझ मियाँ ने नज़र उठाई, फरमाइए। झिझक से कहा, आपसे कुछ एक सवाल पूछने थे, आपको वक्त हो तो। अब क्योंकि लेखिका वहाँ पे पहुँची है तो वो कहती हैं कि अगर आपको वक्त है तो आपसे कुछ सवाल पूछने थे, झिझकते हुए इन्होंने कहा। मियाँ नसीरुद्दीन ने पंच हजारी अंदाज से सिर हिलाया, निकाल लेंगे वक्त थोड़ा, पर यह तो कहिए आपको पूछना क्या है। पंच हजारी यानी कि जैसे कोई मनसबदार हो ना, ये कि ज़मीन के जागीरदार वगैरह हो, तो उस प्रकार से सिर हिलाते कहा कि चलो निकाल लेंगे तुम्हारे लिए वक्त, कि कहिए आपको पूछना क्या है। फिर घूर कर देखा और जोड़ा, मियाँ कहीं अखबार नवीस तो नहीं हो। अब घूर कर देखने लगे, फिर कहा कि मियाँ कहीं अखबार नवीस तो नहीं हो, अखबार लिखने वाले तो नहीं हो तुम। यह तो खोजियों की खुराफात है, हम तो अखबार बनाने वाले और अखबार पढ़ने वाले दोनों को ही निठल्ला समझते हैं। और देखिए नसीरुद्दीन कैसे कह रहे हैं कि हम अखबार जो है, देखिए इसमें दिया हुआ है कि अखबार बनाने वाले और अखबार पढ़ने वाले भी, जो अखबार छाप रहा है, बना रहा है और जो पढ़ रहा है वो निठल्ले हैं, कोई काम नहीं करते। हाँ, कामकाजी आदमी को इससे क्या काम है। खैर आपने यहाँ तक आने की तकलीफ़ उठाई ही है तो पूछिए क्या पूछना चाहते हैं। अब नसीरुद्दीन जो तैयार हो गए हैं कि हाँ चलो ठीक है, जो पूछना चाहते हैं पूछिए। अब लेखिका कहती हैं, वो कहते हैं पूछना यह था कि किस्म किस्म की रोटियां पकाने का इल्म आपने कहाँ से हासिल किया। इल्म का मतलब होता है कि जो शिक्षा है वो कहाँ से आपने ली है। मियाँ नसीरुद्दीन ने आंखों के कंचे हम पर फेर दिए। अब कंचे मतलब कि उनके जो आंख ना कांच की गोलियों के समान लग रहे हैं, तो कंचे बताया इसमें। लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग कर दिया यहाँ कि मियाँ नसीरुद्दीन जो अपनी आंखों के कंचे, जो अपनी आंखों के जो कोए हैं उनको हमारी तरफ फेरते हैं। फिर तरेर कर बोले, क्या मतलब? पूछिए साहब, नान भाई इल्म लेने कहीं और जाएगा।
अब नानबाई मतलब जो रोटी वगैरह बनाने वाला है, तो क्या वो शिक्षा लेने के लिए कहीं और जाएगा क्या? क्या नगीना साज के पास, क्या आईना साज के पास, क्या मीना साज के पास, या रफूगर रंगरेज या तेली तंबोली से सीखने जाएगा? क्या फरमा दिया साहब, यह तो हमारा ख़ानदानी पेशा ठहरा। देखिए किस प्रकार से वो एक प्रकार से इन पे ही सवालों की बौछार कर रहे हैं कि ऐसा जो इलम है, नानबाई का जो इलम है, वो कहाँ से लेने जाएगा? क्या नगीना साज के पास जाएगा जो नगीने वगैरह जड़ते हैं, या जो आईना वगैरह बनाते हैं उनके पास जाएगा, या जो मीनाकारी करते हैं, या जो रफू करते हैं, जो रंग रंगरेज यानी कि जो रंगाई का काम करते हैं, या तेली तंबोली जो उनके पास सीखने जाएगा? क्या फरमा रहे हैं आप, क्या कह रहे हैं, ये तो हमारा ख़ानदानी पेशा है। हाँ, इलम की बात पूछी तो जो कुछ भी सीखा अपने वालिद उस्ताद से ही सीखा। अब वालिद जो इनके स्वामी हैं, पिता हैं, तो वही इनके उस्ताद थे, इनके गुरु थे, तो उनसे सीखा है। मतलब यह है कि हम घर से न निकलें कि कोई पेशा अख्तियार करेंगे। अब इसमें कहते हैं कि मतलब यह है कि हम घर से न निकलें कि कोई पैसा अख्तियार करेंगे, घर से नहीं निकले और कोई पैसा कैसे अख्तियार कर लें। जो बाप दादा का हुनर था वही उनसे पाया और वालिद मरहूम के उठ जाने पर आप बैठे उन्हीं के ठिए पर। ठिए मतलब कि उन्हीं के स्थान पर आ गए हैं, उनका जो ठोर था, उनका जो स्थान था ना, तो वहाँ पे आगे बैठ गए हैं हम। वालिद क्योंकि इनके पिता जो है मरहूम हो गए, स्वर्गवासी हो गए, तो उसके बाद में जो काम है, जो नानबाई का काम है, वो ये खुद संभाल रहे हैं। आपके वालिद, अब देखिए कृष्णा सोबती जो है वो प्रश्न पूछ रहे हैं कि आपके वालिद, तो मिया नसीरुद्दीन की आंखें लम्हा भर को किसी भट्टी में गुम हो गई। अब क्योंकि जो नान वगैरह बनाई जा रही है ना, रोटियाँ वगैरह बनाई जा रही मोटी बड़ी बड़ी रोटियाँ आपने देखी होंगी कई बार, वैसे तो अपने यहाँ तो नहीं है ऐसा, लेकिन जो बड़ी बड़ी रोटियाँ बनाई जाती हैं तो उनको नान कहा जाता है। तो लम्हा भर के लिए, क्षण भर के लिए जो उनकी आंखें जो हैं एक भट्टी, किसी भट्टी में गुम हो गया, अर्थात वो उसकी ओर ताकते रहे, लगा गहरी सोच में है। फिर सिर हिलाया, क्या आंखों के आगे चेहरा जिंदा हो गया? हाँ, हमारे वालिद साहब मशहूर थे मियाँ बरकत शाही नानबाई गढ़ैया वाले के नाम से, और उनके वालिद यानी कि हमारे दादा साहब साहिब थे आला नानबाई मियाँ कल्लन। और देखिए वो परिचय दे रहे हैं अपने पिता का और अपने दादा का भी कि वो <coughs> वे अपने समय के मशहूर नानबाई थे। आपको इन दोनों में से किस किसी किसी की भी कोई नसीहत याद हो? आप प्रश्न पूछे जा रहे हैं लेखिका के द्वारा, तो वो कहते हैं कि नसीहत काहे की मियाँ, काम करने से आता है, नसीहतों से नहीं। नसीहत मतलब सलाह से कोई काम नहीं आता, बल्कि काम करने से ही आता है। हाँ, वजह फरमाया, वजह मतलब अच्छा बता रहे हैं आप, सही कह रहे हैं आप, पर यह तो बताइए कि बताइए ही बताइए कि जब आप अपने भट्टी की ओर इशारा किया। हमने भट्टी की ओर इशारा किया, यानी कि अब इसमें चित्रात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। हमारे सामने वो चित्र उकेरा जा रहा है कि जो स्पष्टता से हमें समझ में आ जाए। तो लेखिका कहती है कि बताइए कि जब आप इस काम पर लगे तो वालिद साहब ने सीख के तौर पर कुछ तो कहा होगा। अब भट्टी की ओर इशारा करके लेखिका पूछती कि आप इस काम की ओर लगे तो आपको वालिद साहब ने, आपके पिता ने कुछ तो सीख दी होगी और कुछ तो कहा होगा। नसीरुद्दीन साहब ने जल्दी जल्दी दो तीन कश खींचे, फिर गला साफ किया और बड़े अंदाज से बोले, अगर आपको कुछ कहलवाना ही है तो बता दी, बताए दिए देते हैं। और देखिए नसीरुद्दीन साहब बीड़ी पी रहे थे, पहले हमने पढ़ा है इसमें, लेखिका ने भी हमें ऐसे बताया कि वो बीड़ी पी रहे थे, बैठे हुए हैं। जब लेखिका ने ऐसा प्रश्न पूछा कि कोई तो सीख दी होगी, कुछ तो कहा होगा आपसे, तो नसीरुद्दीन साहब है ना, वो जल्दी जल्दी दो तीन कश खींचते हैं बीड़ी के और फिर गला साफ करके वो बोलते हैं और बड़े अंदाज से बोलते हैं वो कि अगर आपको कुछ कहलवाना है तो बता दीजिए। आप जानो जब बच्चा उस्ताद के यहाँ पढ़ने बैठता है तो उस्ताद कहता है, कह अलिफ, बच्चा कहता है अलिफ, कह बे, बच्चा कहता है बे, कह जीम, बच्चा कहता है जीम। तो इस बीच उस्ताद जोर का एक हाथ सिर पर धरता है और शागिर्द चुपचाप परवान करता है। परवान मतलब कि उसको पढ़ता है। समझे साहिब, एक तो पढ़ाई ऐसी और दूसरी। अब एक तो पढ़ाई है कि वो पीछे पीछे बोल रहा है, जैसे उस्ताद यानी कि उसका जो गुरु है बता बता रहा है, जैसे अलिफ है ना, बे, जीम, इस प्रकार के जो उर्दू के शब्द हैं, जो प्रारंभिक शब्द हैं उनको पढ़ाता है। तो उसी प्रकार से जो शागिर्द जो है वो पीछे पीछे बोलता है। तो शागिर्द शिष्य को कहा गया इसमें कि जो गुरु है उस अपने शिष्य पर हाथ रखता है और जो शागिर्द है वो चुपचाप परवान करता है। परवान मतलब उसको स्वीकार करता है। समझे साहिब, एक तो पढ़ाई ऐसी और दूसरी। अब पहली पढ़ाई तो ये थी कि वो पीछे पीछे बोल रहा है, कर रहा है। फिर दूसरी कौन सी है, बात बीच में छोड़ सामने से गुजरते मीर साहब को आवाज़ दे डाली, कहो भाई मीर साहिब सुबह ना आना हुआ पर क्यों। अब वो बात बीच में छोड़ दी अपनी, और बात बीच में छोड़कर सामने से मीर साहब गुजर रहे थे, उनको आवाज़ दे डाली, कहो मीर भाई, भाई मीर साहब सुबह क्यों नहीं आई, क्या हुआ। तो इस प्रकार से इस प्रकार से हमारा जो ये अध्याय था कृष्णा सोबती मिया नसीरुद्दीन, जिसका हमने अध्ययन किया है, तो इसका भाग एक का हमने अध्ययन किया है। किस प्रकार से नसीरुद्दीन साहब हैं जो अभ्यास के बारे में बता रहे हैं। तो आगे जो भाग दो है हम उसका भी अध्ययन करेंगे। तो ये था हमारे आरोह भाग एक का अध्याय दो, जिसके भाग एक का हमने अध्ययन किया है। इसी के साथ आगे भाग दो में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।